दोस्तों आज मैं आपको सलोथ जानवर के बारे में कुछ रोचक बते बताऊंगा तो वीडियो को अंतक जरूर देखेगा तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आप तो जानते ही होंगे हमारी पिर्थवी रंग बिरंगे जीवों से भरी हुई है कभी कभी सोचकर भी आश्यर होता है कि इस संसार में कित्ते तरह के जीवों निवास करते हैं आज मैं आपको ऐसे ही एक जानवर सलोथ के बारे में बताने जा रहा हूँ ये जानवर देखने में बिल्कुल अजूबा है साथ ही दुनिया का सबसे 80 जानवर भी माना जाता है दोस्तों क्या आप जानते हैं स्लोथ शाकाहरी होते हैं अगर इनकी लंबाई की बात करें तो ये करीब 33 इंच तक लंबे होते हैं ये जानवर अधिकतर दक्षिड अमेरिका के वर्षावन में पाय जाते हैं और क्या आपको पता है ये अपने सिर को 270 डिगरी तक घुमा सकते हैं और अगर इसके वजन के बारें बात करें तो इसका वजन करीब 3-5 किलो के बीच में हुआ करता है और आपको जानकर हैरानी होगी की स्लोथ सालों भर पेड़ से लटका रहता है और कभी-कभी तो इनकी मौद भी पेड़ों पर लटकते हुए हो जाय करती है और क्या आप चानते हैं इनके शरीब पर कभी-कभी हरीरं का शैवाल भी बन जाता है क्योंकि ये एक ही जगे लटके रहते हैं और दोस्तों क्या आपको पता है ये पेड़ पर इस तरह से लटके रहते हैं जिससे इनके दोश्मन को लगता है कि वह पेड़ का ही एक हिस्सा है और अगर इसके जीवनकाल के बारे में बात करें तो इसका जीवनकाल करीब 25 से 32 वर्षों के बीच होता है सबसे आश्यरी की बात ये है कि स्लोथ बहुत ही अच्छा तैराक होता है कई बार ऐसा होता है कि वन में होने की वज़े से लटकते लटकते ये ठक जाते हैं तो हाथ से ग्रिप कमजोर हो जाता है और ये पानी में गिर जाते हैं तैरने की कला के कारण ये आसानी से वहां से तैर कर बाहर निकल जाते हैं। और क्या आप जानते हैं, ये जानवर पेड़ पर लटकते हुए सोया करते हैं। ये दिन में करीब 15-20 गंटे सोया करते हैं। इस जानवर का ग्रिप इतना मजबूत होता है कि जिसकी वज़े से पेड़ के तने से रटकने में इन्हें आसानी होती है। और क्या आपको पता है ये शरीर के लिए अवश्यक पानी भी पेड़ से प्राप्त कर लेते हैं। मादा सलोथ अपने बच्चों का ध्यान उसी तरह रखती है जैसे की अन्य जानवर रखा करते हैं। मलतिया करने के लिए जमीन पर उतरता है। तो दोस्तों ऐसी जानकारी के लिए फीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद।